गेहूँ की हो रही किल्लत। जी हाँ, यूक्रेन युद्ध के चलते विदेशों में जब गेहूँ की डिमांड बढ़ी तो मध्य प्रदेश से बेहिसाब गेहूँ निर्यात किया गया। इसका नतीजा ये हुआ कि गेहूँ की सरकारी खरीद लक्ष्य से 35 फीसदी कम हुई, जिसका असर अब गरीब की थाली पर दिखने लगा। केंद्र सरकार ने गरीबों को सार्वजनिक वितरण प्रणाली पीडीएस के तहत दिए जाने वाले राशन में बड़ा बदलाव कर दिया। मध्य प्रदेश के 14 जिलों में पीडीएस दुकानों पर प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना में गेहूँ की जगह पाँच किलो चावल बांटा जा रहा है। गेहूँ पूरी तरह से बंद कर दिया गया है। इसके अलावा छह जिलों में पीएमजी के एवाई और राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के तहत चावल बांटा जा रहा है। शेष बचे 32 जिलों में गेहूँ और चावल अलग अलग रेशों में बांटा जा रहा है। आपको बता दें कि पीएमजी के में हर गरीब को चार किलो गेहूँ और एक किलो चावल दिया जाता है, जबकि एनएफएसए में चार किलो गेहूँ और एक किलो चावल देते थे। अब इसमें तीन किलो चावल और दो किलो गेहूँ दे रहे हैं। इस बदलाव से भोपाल के तीन लाख चौसठ हजार परिवारों के पंद्रह लाख सदस्यों की थाली पर असर पड़ा है, जबकि इंदौर में दोनों योजनाओं के तहत अब कुल तीन किलो चावल और दो किलो गेहूँ दिया जा रहा है। ग्वालियर में एनएफएसए में दो किलो गेहूँ, तीन किलो चावल दिया जा रहा है, जबकि पीएमजीकेवाई में चार किलो चावल और एक किलो गेहूँ बांटा जा रहा है। आपको बता दें कि बड़ी संख्या में किसानों ने अच्छा रेट मिलने के चलते अपना गेहूँ सीधा मंडी में बेचा। यहाँ से गेहूँ विदेशों में निर्यात हुआ। इस बार गेहूँ की सरकारी खरीद काफी कम हुई। किसानों ने यूक्रेन संकट का फायदा उठाते हुए सीधे व्यापारियों को गेहूँ बेच दिया। और अब इस बार केंद्र सरकार ने प्रदेश को एक करोड़ पच्चीस लाख क्विंटल गेहूँ खरीद का टारगेट दिया था, लेकिन खरीद सिर्फ छियालीस लाख तीन हजार क्विंटल की ही देखने को मिली। इस कारण ज्यादातर सरकारी वेयर हाउस खाली पड़े हैं। पिछले साल इनमें एक करोड़ अट्ठाईस लाख सोलह हजार क्विंटल गेहूँ था। अब अफसरों का कहना है कि पहली बार प्रदेश में गेहूँ की शॉर्टेज है। इस बार एक करोड़ पचपन लाख क्विंटल गेहूँ निर्यात हुआ है, जबकि साल 2021 में ये आंकड़ा सिर्फ 20 लाख क्विंटल था। अब खाद्य विभाग के अफसरों का कहना है कि केंद्र सरकार ने मई में तीन लाख उनासी हजार तीन सौ तेईस मीट्रिक टन का कोटा मध्य प्रदेश में पीडीएस के लिए जारी किया था।
लेकिन शॉर्टेज के बाद इसे घटाकर एक लाख छियासठ हज़ार एक सौ बारह मीट्रिक टन कर दिया गया, जबकि चावल एक लाख छब्बीस हज़ार चार सौ इकतालीस मीट्रिक टन से बढ़ाकर तीन लाख उनतालीस हज़ार छः सौ बावन मीट्रिक टन कर दिया गया है। इस रेशो में बदलाव के बाद भोपाल की 400 से ज़्यादा पीडीएस दुकानों पर चालीस हज़ार क्विंटल गेहूँ भरा हुआ है और इसकी कीमत करीब आठ करोड़ साठ लाख रुपए के आसपास है, लेकिन इसे बांटने की अनुमति अभी तक नहीं मिली है और इसकी वजह प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना है। Bureau report, market times TV.